Hello, my dear young viewers. How are you? I hope that you all will be fine and fit and you are preparing for your examination. क्योंकि सारा का सारा सिलेबस आएगा सिर्फ पब्लिक स्कूल्स में थोड़ा सा रिड्यूस होकर सिलेबस आता है और लेकिन गवर्नमेंट स्कूल में मैं कहती हूँ ये अच्छी बात है कि पूरा सिलेबस आता है जिससे कि बच्चे सब कुछ कवर करते हैं और दोबारा से हर चीज़ को पढ़ते हैं। पढ़ने से ही सिर्फ हमारी क्या होती है, इंग्लिश की नॉलेज जो है वो एनहांस होती है। ओके, तो हमने जो है वो ये चैप्टर शुरू किया है और road the road not taken का सारा मटेरियल मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है। आप उसको यूट्यूब पर देख सकते हैं और अगर आपको कोई और एक्स्ट्रा कोई चीज़ चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके कह सकते हैं, तो मैं आपको मटेरियल प्रोवाइड कर दूँगी। ओके, नाउ अब हम चलते हैं लेसन नंबर वन की तरफ। Without wasting even a single minute I am going to lesson number one, the fun they had, written by Isaac Asimov. बहुत ही खूबसूरत लिखा हुआ लेसन है और आइजैक एसिमोव ने इसमें चैप्टर के अंदर जो आपको इतनी बेहतरीन इमेजिनेशन दी है वो शायद ही आप जो है वो इमेजिन कर पाएंगे। उन्होंने एक सौ तैंतीस चौंतीस साल आगे की जो हमारी स्टडीज़ हैं, जो अभी तो हमारी स्टडीज़ जो है वो बिल्कुल कन्वेंशनल हैं, पारंपरिक तरीके से चलती हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, ह्यूमन बीइंग पढ़ाते हैं, टेस्ट पेपर देते हैं, एग्ज़ाम होते हैं। तो ये जो एक तरह की ये कन्वेंशनल स्टडीज़ हैं और एक स्टडीज़ ऐसी हैं कि जब बच्चे स्कूल नहीं जाते उनका क्लासरूम उनके घर के अंदर ही बना हुआ होता है और वो अकेले कंप्यूटर पर होते हैं, उनके साथ क्लासमेट कोई नहीं होते। तो जो फ़न है वो मेरा अपना ख्याल है कि स्कूल जाने में ज़्यादा है, बच्चों के साथ पढ़ने पढ़ाने में ज़्यादा है, बजाय हम अकेले बैठ कर के और बिना कंपनी के पढ़ें। ये जो स्टोरी है जो इन्होंने सेट की है, the fun they had, they had meaning वो स्टूडेंट जो अब इस समय हम जो है पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर उन्होंने ट्वेंटी वन फिफ्टी सेवन की स्टोरी सेट की है, तो हम जो है पास्ट टेंस हो गए हैं और इसीलिए जो फन हमें मिलती हैं, द फन दे हैड, ये कितनी मौज मस्ती उन्हें मिलती थी, मार्जी और टॉमी जो है उन स्टूडेंट्स के बारे में ऐसा कुछ सोचते हैं। तो ये जो स्टोरी है ये जो एजुकेशन सिस्टम है उसके बारे में, दो एजुकेशन सिस्टम के बारे में जो है वो आपको किस टाइप से जो है वो दी हुई है, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन होने वाला है। ओके, तो इसकी थो बहुत छोटी सी एक समरी जो है मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ, जिससे कि चैप्टर में पता चले आपको ये what is given in the chapter. The fun they had, वो मौज मस्ती जो कि उनके पास हुआ करती थी। तो ये जो स्टोरी है वो एक कॉन्ट्रास्ट है। किसके बीच में कॉन्ट्रास्ट है? ये स्टोरी एक कॉन्ट्रास्ट है कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम के बारे में और इमेजिनरी एजुकेशन सिस्टम के बारे में ये जो है वो स्टोरी जो है वो सेट की गई है। और कन्वेंशनल जो एजुकेशन सिस्टम है वो जो आज हम जी रहे हैं, हम जैसे जा रहे हैं, और इमेजिनरी एजुकेशन सिस्टम इसमें दिया हुआ है। और इसमें टॉमी और मार्जी दो मेन कैरेक्टर हैं, कैसे वो दोनों जो है वो हमें समझाते हैं। और ये जो स्टोरी है वो सेट की गई है फ्यूचर में, जब कि जब जो बच्चे हैं वो स्कूल नहीं जाते और अपने घर पर अपने कंप्यूटर के थ्रू जो है वो स्टडीज़ करते हैं, और वहाँ पर कोई भी बच्चे नहीं होते उनको कंपनी देने के लिए, कंप्यूटर के ऊपर वो अकेले होते हैं। और जो उनका ट्यूटर होता है ना वो बड़ा ही कोल्ड होता है और इनडिफरेंट होता है। जैसे ह्यूमन बीइंग होते हैं, लाइवली होते हैं और मजाक करने वाले भी होते हैं, कहीं के बड़े आउटडेटेड भी होते हैं, फॉगे होते हैं, ओल्ड फॉगी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर टीचर्स जो हैं आजकल बहुत ही ज़्यादा दूसरे मेथड से पढ़ाना उन्होंने शुरू कर दिया है। और इसीलिए जो है दो बच्चे मार्जी और टॉमी जो हैं वो डिस्कस करते हैं पास्ट के सिस्टम को और इमेजिन करते हैं कि वो उन बच्चों के पास जो फ़न हुआ करता था, जो उनके पास मौज मस्ती हुआ करती थी, वो एक ही स्कूल की बिल्डिंग में जाया करते थे, एक ही जगह एक एज के बच्चे बैठा करते थे और कैसे दूसरे बच्चों के साथ और टीचर के साथ, लाइव टीचर के साथ बातचीत किया करते थे। तो यहाँ पर ये स्टोरी स्टार्ट होती है जब टॉमी को एक बुक मिलती है। बुक का मतलब यही कागज़ों वाली किताब जिसे हम पढ़ रहे हैं, Beehive जैसे हमारी कागज़ों की किताब है, टॉमी को ये किताब मिलती है। तब क्या होता है? Okay, now I am going to start the chapter the fun they had by Isaac Asimov. Before you read the story we shall read is set in the future. जो कहानी हम पढ़ने जा रहे हैं वो फ्यूचर में सेट की गई है। When books and schools as we know as we now know them will perhaps not exist. और उस समय ये किताबें और जो स्कूल हैं वो इस सम, उस समय एग्जिस्ट नहीं करते जब ये कहानी सेट की गई है। How will children study then? तो बच्चे फिर कैसे पढ़ते थे? The diagram below may give you some ideas. ये जो डायग्राम नीचे दिया हुआ है ना, ये आपको कुछ आइडिया देगा। देखिए, schools of the future, future के स्कूल कैसे हैं? लर्निंग थ्रू कंप्यूटर, कंप्यूटर के ज़रिए पढ़ाई हो रही है। वर्चुअल क्लासरूम का मीनिंग आपके पास पीछे रोबोटिक टीचर है, काउंटी टीचर है, पूरा सीपीयू है, कंप्यूटर का पूरा रूम आपका सेटअप पूरा लगा हुआ है। रोबोटिक टीचर देख लीजिए आप। और यहाँ पर मूविंग ई टेक्स्ट का मीनिंग, किताबें हमारी चल रही हैं ई टेक्स्ट के ऊपर, जैसे हम आप पेज पलट पलट के करते हैं, वहाँ ब्राउजिंग हमें करनी पड़ेगी। Okay, now in pair discuss three things, और पेयर बना करके तीन चीज़ें डिस्कस कीजिए that you like best about your school, जो कि आप अपने स्कूल के बारे में बहुत पसंद करते हैं। And three things about your school, और तीन चीज़ें वो डिस्कस कीजिए that you would like to change, जिन्हें आप बदलना चाहते हैं। राइट देम डाउन, उन्हें लिखिए।
Have you ever read words on a television or computer screen? या आपने कभी टेलीविज़न की स्क्रीन के ऊपर, कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर शब्द पढ़े हैं? पढ़े ही होंगे आपने, जायज़ सी बात है कि आपने पढ़े होंगे। Can you imagine a time when all books will be on computers? क्या आपने उस समय की कल्पना की है कि जब सारी की सारी किताबें जो हैं वो कंप्यूटर्स पर होती हैं and there will be no books printed on paper, और कोई भी किताब कागज़ों पर प्रिंट नहीं होगी। Would you like such school books better? क्या आपको वो किताबें ज़्यादा अच्छी लगेंगी या ये कागज़ों वाली किताबें अच्छी लगेंगी? Margie even wrote about it that night in her diary. Margie ने उस रात जो है डायरी में, अपनी डायरी में लिखा। On the page headed 17 May 2157, अब से लगभग 133 साल आगे, और पेज के ऊपर हेडिंग डाली 17 मई इक्कीस सौ सत्तावन। She wrote, उसने लिखा, today Tommy found a real book. आज टॉमी को एक वास्तविक किताब मिली। It was very old book, ये बहुत पुरानी किताब थी। Margie's grandfather once said, Margie के ग्रैंडफादर ने एक बार कहा था, when he was a little boy, जब वह छोटे लड़के थे, his grandfather मतलब कि मार्जी के दादा के जो दादा थे, और told him that there was a time, कि उन्होंने बताया कि एक ऐसा समय था when all stories were printed on paper, जब सारी की सारी कहानियाँ कागज़ों के ऊपर प्रिंट होती थी। They turn the pages, वे पेजेस को पलटा करते थे, which were yellow and crinkly, और ये पेजेस कैसे होते थे, पीले रंग के होते थे, क्रिंकली का मतलब सिकुड़े हुए होते थे। And it was awfully funny to read words, और it and it was awfully funny to read words, और बहुत ही अजीब लगता था, फनी लगता था, मज़ेदार लगता था शब्दों को पढ़ना। That stood still instead of moving, जो बजाय हिलने के खड़े रहते थे शब्द, the way they were suppose to, और ऐसा जैसे कि हम कल्पना करते हैं। ऑन अ स्क्रीन, शब्द कहाँ होते थे, काली सी बड़ी स्क्रीन के ऊपर। You know, आप जानते हैं। And then when they turn back to the page before, और फिर आ, क्या होता है कि जब हम पेज को पलटते हैं पीछे जाने के लिए, शुरू में जाने के लिए। It had the same words on it, और किताब के ऊपर वही सेम शब्द आ जाते हैं। It had when they read it for the first time, जो हमने पहली दफ़ा पढ़े थे, पहली बार पढ़े थे, वही शब्द वापस दोबारा आ जाते हैं। जी सैड टॉमी, टॉमी ने कहा हाँ, what a waste, कितनी बेकार की चीज़ है। When you are through with the book, जब तुम इस किताब को पढ़ोगी, you just throw it away, तुम तो इसे फेंक ही दोगी। I guess, मैं ऐसा सोचता हूँ, our television screen must have had a million books, हमारी टेलीविज़न की स्क्रीन के ऊपर तो अरबों खरबों किताबें होती हैं। And it is good for plenty more, और फिर ये अच्छा है और ज़्यादा किताब जो है प्लेंटी, प्लेंटी का मतलब पर्याप्त रूप में और ज़्यादा होने के लिए अच्छा है। I would not throw it away, मैं तो इसे नहीं फेंकूंगा।
Now same with mine said Margie. Margie ने कहा मेरे साथ भी ऐसे ही है, मैं भी ऐसी किताब को नहीं फेंकूंगी। She was eleven and had not seen as many telebooks as Tommy had. और उसने कंप्यूटर के ऊपर, टेलीविज़न पर उतनी टेलीबुक्स नहीं देखी थी जितनी कि टॉमी ने देखी थी। क्यों? क्योंकि टॉमी उससे बड़ा है। He was thirteen, वह तेरह साल का है। She said where did you find it? उसने उससे पूछा, मार्जी ने टॉमी से, तुम्हें ये किताब कहाँ से मिली? इन my house, मेरे घर में। He pointed without looking because he was busy reading. और उसने इशारा किया अपने घर की ओर बिना देखे हुए क्योंकि वो किताब पढ़ रहा था। इन द एटिक, एटिक क्या होती है? हमारे घर के अंदर एक मचान टाइप कुछ बना हुआ होता है, उसमें स्टोर रूम होता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें रखी होती हैं जो कि बहुत टाइम टाइम के बाद यूज़ होती हैं, उसे एटिक कहते हैं। वहीं से टॉमी को ये बुक मिली। Now what is it about, ये किस बारे में है? स्कूल। टॉमी ने बताया ये किताब स्कूल के बारे में है। मार्जी वॉज स्कॉर्नफुल, मार्जी को बड़ी घृणा हुई। School, what is there to write about school, क्या है यहाँ पर लिखने का स्कूल के बारे में? I hate school, मुझे तो स्कूल से बड़ी घृणा है। मार्जी ऑलवेज हेटेड स्कूल, मार्जी को हमेशा स्कूल से बड़ी घृणा होती थी, चिढ़ होती थी। But now she hated it more than ever, और अब वो और ज़्यादा स्कूल से घृणा करने लगी थी। रीज़न है इसका, देखिए आगे। The mechanical teacher had been giving her test after test in geography. जो उसका मैकेनिकल टीचर है ना, मशीनी टीचर है, ह्यूमन बीइंग तो है नहीं, है ना, तो वो जो है मैकेनिकल टीचर जो है वो उसको टेस्ट के बाद एक के बाद एक टेस्ट ज्योग्राफी में दिए जा रहा है, दिए जा रहा है। And she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully. और मार्जी जो है बुरा और बुरा करती चली जा रही है जब तक कि उसकी मदर ने दुखी होकर के अपना सिर नहीं हिलाया। And sent for the county inspector, और उसकी मदर ने काउंटी इंस्पेक्टर को बुला भेजा ये बताने के लिए कि जो उसकी बेटी है वो इस के अंदर कितना बुरा और बुरा करती चली जा रही है। Now he was a round little man with a red face, और काउंटी इंस्पेक्टर जो आता है वो लाल चेहरे वाला एक आदमी है। And a whole box of tools, और उसके पास एक बक्सा है यंत्रों का, विद डायल्स, उसमें डायल हैं, वायर हैं, तारे हैं। ही स्माइल्ड एट मार्जी, वो मार्जी को देखकर मुस्कुराता है। And gave her an apple, उसे एक एप्पल देता है। Then took the teacher apart, उसके बाद टीचर को उससे अलग कर देता है, मार्जी को अलग, टीचर को अलग। Margie had hoped he would not know how to put it together again, और मार्जी को उम्मीद थी he would not know how to put it together again. Margie को ये उम्मीद थी कि काउंटी इंस्पेक्टर इसको ठीक नहीं कर पाएगा, दोबारा से पुट इट टुगेदर, इसको एक जगह असेंबल नहीं कर पाएगा। But he knew how all right, लेकिन वह जानता है कि सब कुछ कैसे ठीक किया जाए। And after an hour or so, और एक घंटा या उसके बाद, देयर इट वॉज अगेन, दोबारा टीचर आ गया मार्जी के आगे, large and black and ugly, बड़ा काला बदसूरत विद अ बिग स्क्रीन, एक बहुत बड़ी स्क्रीन उसके सामने, मार्जी के सामने खुलती है, on which all the lessons were shown, जिसके ऊपर सारे के सारे लेसन जो है वो दिखाई देते हैं। And the questions were asked, और सवाल पूछे जाते हैं। That was not so bad, ये तो बहुत बुरा नहीं था। The part Margie hated most was, Margie को सबसे ज़्यादा जिस चीज़ से घृणा थी वो था वो स्लॉट। स्लॉट क्या होता है? जिसके अंदर ये अपने बच्चे जो हैं अपना होमवर्क टेस्ट पेपर रखते हैं। Where she had to put homework and test paper, जहाँ पर मार्जी को अपना होमवर्क और टेस्ट पेपर रखने होते हैं। She always had to write them out in a punch code they made her learn when she was six years old. जब मार्जी छः साल की थी तब उसको पंच कोड में लिखना सिखाया गया था। हम जिस तरह से कॉपी के ऊपर लिखते हैं वो राइटिंग नहीं, पंच कोड का मीनिंग है बहुत सारी बातों को बहुत शॉर्ट करके लिख देना। तो ये पंच कोड की लैंग्वेज है कंप्यूटर की, उसमें उसको लिखना सिखाया गया था जब वो छः साल की थी। And the mechanical teacher calculated the marks in no time, और बिल्कुल समय नहीं लगता, मैकेनिकल टीचर उस टेस्ट पेपर के मार्क्स को कैलकुलेट करके उसके सामने रख देता है। The inspector had smiled after he was finished. Inspector मुस्कुराया जब उसने ये काम अपना समाप्त कर लिया, उसको एडजस्ट कर दिया। And patted Margie's head, Margie के सिर को थपथपाया। He said to her mother, उसने उसकी मदर से कहा, it is not the little girl's fault Mrs Jones. Margie की मदर का नाम है मिसेस जोन्स, ये छोटी लड़की का दोष नहीं है। I think the geography sector was geared a little too quick. मुझे लगता है ये जो ज्योग्राफी में बुरा और बुरा कर रही है, ज्योग्राफी का जो सेक्टर है वो ज़रूरत से ज़्यादा तेज चल रहा है कंप्यूटर में, बच्चे के हिसाब से नहीं है। Those things happen sometimes, ऐसी चीज़ें कई बार हो जाती हैं। I have slow it up to an average ten year level, मैंने इसको उसके ten year average ten year level के दस साल के बच्चे के हिसाब से उसे धीमा कर दिया है। Actually the overall pattern of her progress is quite satisfactory, और जो पूरा का पूरा ओवरऑल पैटर्न है, ओवरऑल जो उसकी परफॉर्मेंस है प्रोग्रेस की, सफलता की, वो सेटिस्फैक्ट्री है, संतुष्टि देने वाली है। मार्जी के परफॉर्मेंस इतनी बुरी नहीं है। And he patted Margie's head again, और काउंटी इंस्पेक्टर ने दोबारा मार्जी के सिर को थपथपाया प्यार से। मार्जी वॉज डिसअपॉइंटेड, मार्जी जो है बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट हो गई, निराश हो गई। She had been hoping they would take the teacher away altogether, और उसको तो लग रहा था कि शायद मुझसे ये टीचर दूर कर दिया जाएगा, ज्योग्राफी के टीचर मैं बहुत बोर हो गई हूँ, ज्योग्राफी के टीचर मुझसे हटा लिया जाएगा। They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month, और उन्होंने टॉमी का टीचर एक महीना पहले हटा लिया था, because the history sector had blanked out completely, क्योंकि टॉमी के दिमाग से हिस्ट्री का जो सेक्टर है पूरी तरह से गायब हो चुका था। टॉमी को कुछ हिस्ट्री में समझ ही नहीं आ रहा था और इसीलिए उसको इस सेक्टर से एक महीने के लिए उसको छुट्टी दे दी गई थी टॉमी को।
So she said to Tommy, इसलिए उसने टॉमी से कहा, why would anyone write about school, कि स्कूल के बारे में कोई क्यों लिखेगा। Now Tommy looked at her with very superior eyes. Tommy ने उसे बड़ी श्रेष्ठ ऊँची ऊँची नज़रों से देखा। Because it is not our kind of school stupid. अरे बेवकूफ़ लड़की, ये हमारे तरह का स्कूल नहीं है। This is the old kind of school, ये पुराने तरह का स्कूल है। That they had hundreds and hundred of years ago, ये सैकड़ों सैकड़ों साल पहले की बात है। ही एडेड लॉफ्टीली, उसने अपनी बात में सुपीरियर होकर के बड़े ही उच्च तरीके से अपनी बात में ये ऐड किया। प्रोनाउंसिंग द वर्ड केयरफुली, और उसने इस शब्द को बड़ी सावधानी से प्रोनाउंस किया। सेंचुरीज अगो, शताब्दियों पहले, सैकड़ों सालों पहले का स्कूल। मार्जी वॉज हर्ट, मार्जी को जो है बड़ी दुखी हुई Margie. Well I don't know what kind of school they had all that time ago, और मैं नहीं जानती किस तरह के स्कूल हैं बहुत पहले जो हुआ करते थे। She read the book over his shoulder for a while, कुछ देर के लिए मार्जी ने टॉमी के कंधे के ऊपर से उस किताब के अंदर से पढ़ा। देन सेड, फिर कहा, anyway they had a teacher, ओहो फिर भी उनके पास एक टीचर होता था। देखिए यहाँ पर दिया हुआ they had a teacher, it was a man, एक ह्यूमन बीइंग होता था, वेदर मैन और वीमेन कोई भी हो सकते हैं, और बच्चे कैसे बैठे हुए, and they all are listening. Margie she is making an imagination. Okay now sure they had a teacher, निश्चित रूप से उनके पास एक अध्यापक होता है। But it was not a regular teacher, लेकिन ये तो एक नियमित रूप से आने वाला टीचर नहीं है। रेगुलर का मीनिंग यहाँ पर नॉर्मल है, यूजुअल काइंड है। इट वॉज अ मैन, और ये मनुष्य होता है। अ मैन एक आदमी। How could a man be a teacher, एक ह्यूमन बीइंग टीचर कैसे हो सकता है? Well he just told the boys and girls things, वह लड़के और लड़कियों को चीज़ों के बारे में समझाता है। एंड गेव देम होमवर्क, उन्हें होमवर्क देता है। एंड आस्क देम क्वेश्चंस, उनसे सवाल पूछता है। A man isn't smart enough, एक ह्यूमन बीइंग इतना ज़्यादा चुस्त नहीं हो सकता, पर्याप्त रूप से चुस्त नहीं हो सकता। मार्जी को लगता है सिर्फ उसका कंप्यूटर ही इतना चुस्त हो सकता है, ह्यूमन बीइंग नहीं हो सकता। श्योर ही इज, क्यों विश्वास रूप से हो सकता है। My father knows as much as my teacher, मेरे पिताजी उतना ही जानते हैं जितना मेरा कंप्यूटर का computer mechanical teacher. He knows almost as much I betcha. Betcha का मीनिंग होता है मैं शर्त लगाता हूँ कि मेरे पिताजी भी उतना ही जानते हैं, मेरे फादर भी उतना ही जानते हैं। Margie wasn't prepare to dispute that, Margie इसके लिए विवाद करने के लिए तैयार नहीं थी। She said, उसने कहा, I wouldn't want a strange man in my house to teach me, मैं नहीं चाहती एक अजनबी व्यक्ति मेरे घर पढ़ाने के लिए आए, मुझे पढ़ाने आए। Tommy screamed with laughter, Tommy चिल्ला पड़ा हँसते हुए।
You don't know much, तुम ज़्यादा नहीं जानती Margie. The teachers did not didn't live in the house, teachers घरों में नहीं रहते हैं। They had a special building, उनके पास तो एक विशेष बिल्डिंग होती है, एक इमारत होती है। And all the kids went there, सारे के सारे बच्चे वहीं जाते हैं। मीनिंग टीचर भी उसी बिल्डिंग में रहते हैं। And all the kids learn the same thing, सारे के सारे बच्चे एक ही जैसी चीज़ को सीखते हैं। श्योर, विश्वास रूप से। If they were the same age, और वे निश्चित रूप से एक ही उम्र के होते हैं। But my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl. लेकिन मेरी मदर तो कहती हैं कि एक टीचर को एडजस्ट करना चाहिए लड़की और लड़कों के दिमाग को। एक टीचर्स उस वह सिखाता है। And that each kid has to be taught differently, और हर एक बच्चा तो अलग-अलग पढ़ाई करता है। Just the same they didn't do, बिल्कुल सेम वे ऐसा नहीं करते। That way then, तो फिर कौन सा तरीका। If you don't like it, अगर तुम्हें ये पसंद नहीं है, you don't have to read the book, तुम्हें ज़रूरत नहीं है किताब पढ़ने की। I didn't say I did not like it, Margie said quickly. Margie ने जल्दी से कहा कि मैंने ये नहीं कहा कि मुझे ये पसंद नहीं है। She wanted to read about those funny schools, वो चाहती है पढ़ना इन मज़ेदार स्कूलों के बारे में। They were not even half finished when Margie's mother called. उन दोनों ने इस को जो है भी आधी भी ख़त्म नहीं की थी किताब। उस मार्जी की मदर ने बुलाया, मार्जी आ जाओ, तुम्हारा स्कूल हो गया शुरू। मार्जी लुक्ड अप, मार्जी ने ऊपर देखा, not yet mama, ममा अभी नहीं आऊँगी मैं। नाउ अभी, said Mrs Jones, Mrs Jones ने कहा नहीं अभी आओ। And it is probably time for Tommy too, और शायद ये टॉमी के जाने का भी समय हो गया। Margie said to Tommy, Margie ने टॉमी से कहा, can I read the book some more with you after school, कि क्या मैं स्कूल के बाद ये किताब तुम्हारे साथ पढ़ सकती हूँ। Maybe, he said nonchalantly. Nonchalantly का मीनिंग कि टॉमी ने ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाया, ज़्यादा जोश नहीं दिखाया और कहा हो भी सकता है स्कूल के बाद तुम मेरे साथ ये पढ़ो। He walked away whistling, वह चला जाता है सीटी बजाता हुआ। The dusty old book tucked beneath his arm, और धूल भरी पुरानी किताब को अपनी बाजू के नीचे रखकर टक करके चला जाता है। Margie went into the school room, Margie जो है अपने स्कूल के कमरे में चली जाती है। It was right next to her bedroom, और ये कमरा उसके बेडरूम के बिल्कुल बराबर में बना है। And the mechanical teacher was on, और उसका मशीनी टीचर शुरू हो गया। And waiting for her, Margie का इंतजार कर रहा है। It was always on at the same time every day, और ये टीचर उसका कंप्यूटर जो मैकेनिकल टीचर है रोज इसी समय आता है, सिर्फ शनिवार और इतवार को नहीं आता।
Now Margie is sitting, आप देख सकते हैं mechanical teacher was flashing on the screen, mechanical teacher दिखाई दे रहा है। मार्जी का पूरा सेटअप कंप्यूटर का, रोबोट भी है पीछे एक छोटा सा, मार्जी अकेली बैठी हुई है। Okay, now this is because her mother said little girls learn better if they learn at regular hours, क्योंकि मार्जी की मदर कहती हैं छोटी लड़कियाँ तभी अच्छा सीख सकती हैं जब वो नियमित घंटे स्कूल के अंदर बिताएँ। The screen was lit up and it said, screen जो है वो उसके ऊपर रोशनी आ जाती है और उस पर क्या लिखा है, today's arithmetic lesson is on the addition of, और आज का अर्थमेटिक मैथ्स का जो लेसन है वो है एडिशन, जमा करना, of proper fractions, proper fractions को जमा करना। Please insert yesterday's homework in the proper slot, अपना कल का जो होमवर्क है उसे उचित खाने में स्लॉट के अंदर रख दीजिए। खाने का मतलब नहीं कि लकड़ी का एक बॉक्स बना है उसमें रखना है, कंप्यूटर के अंदर ही उसको जो है स्लॉट के अंदर जो है वो डालना होता है। एक अलग जो है कंप्यूटर में एक बना हुआ होता है, अलग जगह बनी हुई होती है, अंदर स्क्रीन के अंदर जो है वो स्लॉट बना होता है, उसमें डालना होता है। Margie did so with a sigh, Margie बड़ी आह भर के, साई का मतलब बड़ी आह भर के डालती है उस होमवर्क को। She was thinking about the old schools they had when her grandfather's grandfather was a little boy, और मार्जी उन पुराने स्कूलों के बारे में सोचती है जब उसके दादा के दादा जो है वो छोटे लड़के हुआ करते थे। All the kids from the whole neighbourhood came, सारे के सारे बच्चे, पूरे पड़ोस के बच्चे आते, लाफिंग हँसते एंड शाउटिंग चिल्लाते, in the school yard, school के आँगन में, sitting together in the school room, और स्कूल के कमरे के अंदर एक साथ बैठते, going home together at the end of the day, और छुट्टी होने पर एक साथ सबके सब घर जाते। They learn the same things, वे एक जैसी चीज़ को सीखते, so they could help one another with the homework, इसीलिए वो एक दूसरे की सहायता होमवर्क करने में करते, एंड टॉक अबाउट इट, और इसके बारे में बात भी करते। And the teachers were people, और टीचर्स कैसे होते थे, human being. The mechanical, yes now the mechanical teacher was flashing on the screen, और मशीनी जो टीचर है वो चमक जाता है स्क्रीन के ऊपर, मार्जी जैसी खोलती है। When we add fractions one by two and one by four, और जब हम फ्रैक्शंस को जोड़ते हैं जो कि वन बाई टू और वन बाई फोर है, Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days. Margie को सोच रही है मार्जी कि बच्चे जो है कितना प्यार करते होंगे पुराने दिनों को। She was thinking about the fun they had, वो सोच रही है वो मौज मस्ती जो कि पुराने बच्चों को मिला करती थी। और इसमें कोई डाउट नहीं है कि जो हमारे अब कन्वेंशनल स्कूल्स हैं, ये इनमें इतना फ़न होता है क्योंकि फ़न के ज़रिए, एक्सपीरियंस के ज़रिए ही हम बहुत कुछ सीखते हैं और डिस्कशन के ज़रिए, हम डिबेट्स के ज़रिए सीखते हैं। जब टीचर के साथ में हम क्वेश्चनिंग करते हैं, टीचर हमसे क्वेश्चनिंग करता है, तो ही हम बहुत कुछ बातें सीख पाते हैं। और अगर हम अकेले कमरे में बैठे हों, it is very much boring, boring तो है ही, एंड न्यूट्रल हो जाते हैं, अलोन हो जाते हैं, डेजर्टेड हो जाते हैं, बिल्कुल दुनिया से कट जाते हैं। सिर्फ हमारे सामने कंप्यूटर होता है और कंप्यूटर जो है वो एक बड़ा बिग ब्लैक स्क्रीन होती है, बहुत ही बोरिंग होती है। तो अब यहाँ पर जो है इतने बढ़िया इन्होंने चैप्टर लिखा। अब हम आ, इसमें जो और भी आइजैक आसिमोव ने आ, जो है इसका मेन जो लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा वो बेटा ये बनेगा कि मैकेनिकल टीचर और कन्वेंशनल स्टडी जो हम कर रहे हैं, इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताइए। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस है। हम लॉन्ग आंसर जब डिस्कस करेंगे, शॉर्ट डिस्कस करेंगे, तो I will discuss each and everything so that you people can get the good and easy material. Okay, next जो है हम आते हैं इसके टेक्सुअल क्वेश्चन आंसर हम डिस्कस करेंगे, जिससे कि आपको एक्स्ट्रा में भी हेल्प हो जाएगी। और नेक्स्ट वीडियो हम लेकर के आएंगे द रोड नॉट टेकन के एमसीक्यू। तब तक के लिए my dear friends, good luck and good bye.